हेलो एवरीवन, आज मैंने एक इंटरेस्टिंग आर्टिकल पढ़ा जिसने मुझे बहुत डीपली इफ़ेक्ट किया और मुझे लगा कि मुझे ये शेयर करना चाहिए। आप सबको कभी ना कभी ये सुना होगा कि थॉट्स क्रिएट डेस्टिनी, इसलिए हमेशा सोच कर सोचें। थॉट्स एक बहुत नेचुरल प्रोसेस है जिसे हम रोक नहीं सकते। हम ह्यूमंस हैं, हमारे माइंड में हमेशा कोई ना कोई थॉट आएगा ही, लेकिन सोचना क्या है ये हम सोच सकते हैं। किसी भी थॉट को हम ज़बरदस्ती माइंड में आने से रोक नहीं सकते। इनफैक्ट आप जितना बोलोगे कि मुझे ये नहीं सोचना, मुझे ये नहीं सोचना, नहीं सोचना, उतना ही वो थॉट आपके माइंड में आएगा। क्योंकि जब आप किसी चीज़ को ना सोचने के लिए अपने माइंड को ज़बरदस्ती प्रेशराइज करते हो तो आपका माइंड ऑटोमेटिकली वो चीज़ ज़्यादा सोचता है। इसलिए जब भी कोई बात माइंड में बार बार स्ट्राइक करे तो उसका सल्यूशन फाइंड करना चाहिए। और अगर कोई चीज़ आपके हाथ में है ही नहीं, किसी चीज़ का सल्यूशन आपके हाथ में नहीं है, तो उसके बारे में सोचकर अपनी मेंटल एनर्जी को वेस्ट करने का वैसे भी कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए हर चीज़ का एक पॉजिटिव एंगल देखो और अगर फिर भी माइंड में कोई अनवांटेड थॉट स्ट्राइक करता है तो बस एक काम करना चाहिए, फटाफट उसका ऑपोजिट थॉट माइंड में ले आओ। और ये आप कैसे लाओगे? पॉजिटिव बोलकर, कॉन्फिडेंटली। जब भी आप कभी भी कोई भी थॉट्स या टेंशन माइंड में आए तब कॉन्फिडेंटली बोलो, दूर देंगे, हंड्रेड परसेंट सब अच्छा ही होगा। सिर्फ ये बोलने से ही आपकी सारी नेगेटिव एनर्जी पॉजिटिव में बदल जाएगी और लॉ ऑफ अट्रैक्शन के कारण आपकी लाइफ में हर चीज़ अच्छी ही होने लगेगी। ऑलवेज रिमेंबर कि लाइफ कभी भी इतनी मुश्किल नहीं होती जितना हम उसे बनाते हैं। And so remove the word negative from your thoughts and life. You have got only one life और सोचने में आप अपनी लाइफ का कितना टाइम वेस्ट कर देते हो। Thoughts is just like holding an umbrella and waiting for the rain. You know what, आप अपनी लाइफ के थॉट्स को कंट्रोल करके लाइफ के हर एक एक्सपीरियंस को अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल कर सकते हो। जब आप मॉर्निंग उठते हो तो आपको बस कॉन्फिडेंटली सिर्फ ये बोलना है मिले कि I am hundred percent sure आज सब कुछ अच्छा होगा, हमेशा सब कुछ अच्छा होगा, मुझे मेरी प्रेयर्स पे पूरा विश्वास है। God will give me whatever I want and he knows how to do it, he can make anything possible. आपको सिर्फ मॉर्निंग में ये चीज़ बोलनी है।
क्योंकि जब आप पॉजिटिव बोलते हो और ये विश्वास रखते हो कि अच्छा ही होगा तो आपकी बॉडी में से कुछ वाइब्रेशंस रेडिएट होती हैं और यूनिवर्स उन वाइब्रेशंस की एनर्जी को कैच कर लेता है और इससे आपकी लाइफ में हर चीज़ पॉजिटिव होने लगती है। इसलिए हमेशा अच्छी चीज़ें बोलते रहना चाहिए। एक और वर्किंग मेथड है पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करने का। चाहे आपके माइंड में कितने भी अनवांटेड थॉट्स घूम रहे हों, बट आपको सोने से पहले उन सभी थॉट्स को कट करके बस यही बोलना है that I will get everything I want life for sure and only good things will happen. और बिल्कुल स्माइल के साथ कॉन्फिडेंटली बोलना है, गॉड पे और अपनी पावर्स पे पूरा फेथ दिखाते हुए आप कुछ भी पॉजिटिव बोलना चाहो, आपको कुछ भी चाहिए आप बोल सकते हो, या कोई भी चीज़ जो आपको खुशी दे वो आप बोल सकते हो। कोई भी थॉट जो आप सोने से पहले सोचते हो वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में बैठ जाता है। सोते टाइम माइंड, आपका माइंड वही चीज़ें रिकॉल करता है और फिर जब आप उठते हो तब पूरी रात आपके ब्रेन ने जो चीज़ें रिकॉल की हैं मॉर्निंग में आप वही चीज़ें अट्रैक्ट करोगे। अब ऐसा नहीं होता कि एग्जैक्टली वही चीज़ें, लेकिन हाँ ऐसा होता है कि अगर आप सोने से पहले पॉजिटिव बोलते हो, कॉन्फिडेंटली हर चीज़ पॉजिटिव एक बार बोलते हो, गॉड पे अपना फेथ दिखाते हो, तो फिर वो पॉजिटिव बोलने से ही नेक्स्ट डे आपकी लाइफ में सब चीज़ें पॉजिटिव पॉजिटिव होने लगेंगी। या फिर अगर कुछ नेगेटिव होना भी होगा तो वो कम नेगेटिव होगा, क्योंकि आपने यूनिवर्स की सारी पॉजिटिव वाइब्रेशंस आपके सबकॉन्शियस माइंड ने रात को अट्रैक्ट की थी। तो कंक्लूजन सिंपली यही है कि अगर आप अच्छा बोलोगे तो अच्छा ही होगा। अपने माइंड को फ्री रखें एंड रिमेंबर कि लाइफ में आपकी मेंटल हेल्थ एंड हैप्पीनेस से ज़्यादा कोई भी चीज़ इम्पोर्टेंट नहीं है। अपनी खुद की हेल्थ एंड हैप्पीनेस को प्रायोरिटी दें हमेशा। Life is very simple, just enjoy every moment with happiness, क्योंकि एक लाइफ मिली है और एक ही लाइफ को हमें अच्छे से स्पेंड करना है। Thank you so much and subscribe the channel.